भारत में बढ़ती प्याज की कीमतों को देखते हुए सरकार ने प्याज के निर्यात पर बैन लगाया था। ये बैन 8 दिसंबर 2023 को मार्च 2024 तक लगाया गया था। जब से भारत ने निर्यात पर यह बैन लगाया, तब से कई देशों में प्याज सहित अन्य सब्जियों की कीमतें आसमान छू रही है। वहीं पड़ोसी देश पाकिस्तानी निर्यातकों ने प्याज निर्यात पर भारत के प्रतिबंध के बाद सामने आई स्थिति का फायदा उठाना जारी रखा है। स्थानीय उपभोक्ता घरेलू बाजारों में 240 रुपये प्रति किलोग्राम तक का भुगतान करके विदेशी मुद्रा कमा रहे हैं। पाकिस्तान में भी प्याज के दाम आसमान पर पहुंच गए, लेकिन बेलगाम निर्यात के कारण होने वाले मुनाफे को देखते हुए पाकिस्तान निर्यात पर रोक नहीं लगा रहे। भारत के द्वारा प्याज निर्यात पर बैन लगाने के बाद लोकल खरीद पर स्थानीय दरें अचानक 120 से 140 रुपये से बढ़कर 160 से 180 रुपये तक पहुंच गई। इसके बाद से ही निर्यात दरों में वृद्धि जारी है। उत्पादन में गिरावट के कारण पिछले तीन महीनों में स्थानीय बाजार में कीमतें दोगुनी से अधिक हो जाने के बाद भारत ने निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। हालांकि अभी भारतीय बाजारों में कीमतें नीचे आ गई है। पहले से ही महंगाई की मार झेल रहे उपभोक्ताओं को अब अन्य सब्जियों की तुलना में सबसे अधिक मांग वाली सब्जियों के लिए भारी कीमत चुकानी पड़ रही है। भारी निर्यात मांग का लाभ उठाने के लिए निर्यातक ईरानी और काबुल प्याज की सीमित आवक को भी हटा रहे हैं। प्याज की कीमतों में गिरावट के बाद अब उम्मीद की जा रही है कि भारत प्रतिबंध हटा सकता है। इस पर पिछले काफी समय से विचार किया जा रहा है। जब तक भारत विश्व बाजार में अपना प्याज निर्यात फिर से शुरू नहीं कर देता, तब तक पाकिस्तानी निर्यातक इस अवसर का लाभ उठाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसके लिए उन्हें देश में भी प्याज की कटौती से गुजरना पड़ रहा है। भारत और पाकिस्तान के बीच कारोबारी रिश्ते बंद हैं। इसका पाकिस्तान को बहुत बुरा असर पड़ रहा है। खासकर पाकिस्तान में प्याज की कीमतें आसमान पर पहुंच गई हैं। प्याज के इन दामों ने पाकिस्तान के लोगों को प्याज के आंसू रोने पर मजबूर कर दिया है। प्याज की ये कीमतें इसलिए बढ़ रही हैं क्योंकि भारत ने इसके निर्यात पर बैन लगा रखा है। इसका लाभ पाकिस्तान के थोक कारोबारी उठा रहे हैं। भारत ने 8 दिसंबर 2023 में मार्च 2024 तक पाकिस्तान को प्याज बेचने पर प्रतिबंध लगाने का ऐलान किया था। इसके बाद से ही प्याज आम पाकिस्तानी की पहुंच से दूर होने लगा, क्योंकि प्याज के थोक व्यापारियों ने जमकर खरीदी और जमाखोरी की। इससे पाकिस्तान में प्याज की कीमतें तुरंत ही 120 से 140 रुपए प्रति किलो से बढ़कर 160 से 180 रुपए प्रति किलोग्राम तक पहुंच गईं। तब से पाकिस्तान में प्याज की कीमतों में वृद्धि लगातार जारी है। खासकर पाकिस्तान में प्याज के उत्पादन में भारी गिरावट देखी गई है। इसके कारण पिछले तीन महीनों में प्याज की स्थानीय कीमतें दोगुनी से अधिक हो गई हैं।
इस बीच भारत ने प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध भी लगा दिया है। पाकिस्तान की पूरी कोशिश है कि भारत जल्द से जल्द प्याज निर्यात से प्रतिबंध हटाए। पाकिस्तान को उम्मीद है कि भारतीय बाजार में प्याज की कम होती कीमतों के कारण इसके निर्यात पर लगा प्रतिबंध जल्द ही हट जाएगा। ऐसे में पाकिस्तानी निर्यातक इस अवसर का लाभ उठाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान में और ज्यादा बढ़ सकती हैं प्याज की कीमतें। पाकिस्तानी अखबार डॉन से बात करते हुए फलाही अंजुमन थोक सब्जी बाजार सुपर हाईवे के अध्यक्ष हाजी शाहजहां ने कहा कि मध्यम गुणवत्ता वाली प्याज की थोक दरें सात हजार रुपये प्रति चालीस किलोग्राम हैं, जबकि उच्च गुणवत्ता की कीमत आठ हजार रुपये प्रति चालीस किलोग्राम से अधिक है। उन्होंने दावा किया कि अरब देशों और दुबई में इसके आकार और मांग के कारण निर्यातक उच्च गुणवत्ता वाली खरीदारी कर रहे हैं। Bureau report, Market Times TV.